तो सभी को जय हिंद, मैं जीवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda247 पर। तो सभी का welcome है। तो सभी जल्दी से welcome. शिल्पी तिवारी जय हिंद, पल्लवी ठाकुर गुड इवनिंग, जय हिंद to all of you, Sachin Shukla. तो भाई जल्दी से सभी लोग सेशन के साथ जुड़ जाइएगा और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करो।
हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब?
सबसे पहले सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करो। आज के क्वेश्चंस हमारे किस पे बेसिस पे हैं? आज के क्वेश्चन हमारे defence GK, ये भी क्वेश्चन आए हैं और एक ही क्वेश्चन आया है एक बार पेपर में, ठीक है। लेकिन आज की डेट में कंपटीशन का है तो ज़माना है, तो एक एक क्वेश्चन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पिछले जितने भी साल आपका 2011 10 से डिफरेंट डिफरेंट CDS NDA के एग्ज़ाम में आपका किस तरीके से defence GK पे क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैं आपके सामने आज लाया हूं और उनको हम सॉल्व करेंगे। तो सूरज शर्मा, क्रिस्टीन शाक्या, सभी को जय हिंद to all my dear student. तो जल्दी से सभी लोग सेशन को सबसे पहले शेयर कर दो। आपके डियर सर जी आज आपके लिए बहुत बेहतरीन क्वेश्चन लाए हैं और आप लोगों को आज मज़ा आ जाएगा थोड़ा सा, हाँ बिल्कुल। तो सभी लोग जल्दी से, यशवनी सैनी जय हिंद। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, Which of the following is a not a inter service training command? इनमें से कौन सा इंटर सर्विस ट्रेनिंग कमांड नहीं है? और आपको साथ ही साथ ये बताना है कि आपको ये भी बताना है कि आप सबका लक्ष्य कौन कौन सा है, किसको किस में जाना है। जल्दी से फटाफट जल्दी से बताइएगा। ओके, हम्म बिल्कुल नहीं, शिल्पी तो हमेशा पूरा हिंदी में ही टाइप करती है ये हमेशा से ही, ठीक है। तो जल्दी से बताइएगा। Officers training academy, officers training academy Chennai, ये कोयम्बटूर में है, पहले मद्रास में है। यहाँ पे केवल आर्मी, ठीक है, आर्मी की ट्रेनिंग होती है। आप ओटीए अगर जाएंगे, ओटीए CDS के थ्रू, तो आप आर्मी की ट्रेनिंग होगी और टेरिटोरियल आर्मी, ठीक है, टेरिटोरियल आर्मी की भी इसमें होगी। अभी हाल ही में कल ही सुप्रीम कोर्ट ने बहुत अच्छा डिसीजन दिया कि अब हमारी भारत की बेटियां भी NDA के एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करेंगी, जो कि बहुत अच्छा एक गुड न्यूज़ है। NDA में आपका आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों को ट्रेन किया जाता है। National defence college, national defence college भी ट्राई सर्विस आपका कॉलेज है। और एएफएमसी पुणे, ठीक है, एएफएमसी पुणे ये भी आपका ट्राई सर्विस है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? OTA, option number A. अरे इंटर सर्विस का मतलब है जहां तीनों सेनाओं को ट्रेनिंग नहीं दी जाती हो, ठीक है, हम्म बिल्कुल।
जहां पे तीनों सेना, सबका गलत आया। मेरे को लगा यानी दमखम नहीं है, मतलब क्या पूछा गया है, इंटर सर्विस, ठीक है। इंटर सर्विस का मतलब होता है जहां पर तीनों सेनाओं का परीक्षा प्रशिक्षण नहीं होता हो, तीनों सेनाओं की ट्रेनिंग नहीं होती हो। तो तीनों सेनाओं की ट्रेनिंग आपकी इसमें होती है, इसमें होती है, इसमें होती है, इसमें नहीं होती, और यही आंसर पूछा गया है। ओके, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। अब आई बात समझ में। जय हिंद गुड़िया यादव, पल्लवी ठाकुर, सुशील चौधरी, रेहान, कैसे हो सर? हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। Where is the headquarter of Southern Naval Command of Indian Navy is located in which of the following place? जितने भी आपकी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स होती है, इनकी कमांड होती है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, इंडियन नेवी की तीन कमांड है, ठीक है। Indian Navy has three commands. तो इनका जो कमांड का हेडक्वार्टर आपका पूछा है, तो इंडियन नेवी का हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पे पड़ता है? ओके, हम्म, पैराट्रूपर, पैरा एसएफ, तो ध्यान रखिएगा मेजर रुद्राशीष मजूमदार, उनकी मैं एक वीडियो देख रहा था, एक्स NDA हैं, और मेरे ख्याल से वो एक मूवी में भी आए हैं। उन्होंने कहा जो पैरा एसएफ में जाता है ना, वो कभी नहीं कहता कि उन्हें पैरा एसएफ में जाना, ये एक उनकी स्पेशलिटी होती है। बिल्कुल, विशाखापट्टनम, तिरुवनंतपुरम, कोच्चि, चेन्नई, क्या होगा इसका answer? Which of the following is located at, okay, Southern Naval Command. तो बिल्कुल यशवनी सैनी ने इसका आंसर सही दिया है, पल्लवी ठाकुर ने भी इसका आंसर सही दिया है, रजत कुमार भट्ट माय डियर्स, ये आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है, आंध्र प्रदेश साउथ में है लेकिन मोस्टली वेस्ट के, ये आपकी वेस्टर्न कमांड है, ठीक है, this is western command, okay, ये आपकी वेस्टर्न। तो देखो इंडियन नेवी की तीन कमांड है, सॉरी <laughs> मैं गलत, वेस्टर्न नहीं ईस्टर्न थोड़ा सा, ओके। तो इंडियन नेवी की तीन कमांड है। विशाखापट्टनम में आपकी क्या है, ईस्टर्न कमांड, मुंबई में आपकी वेस्टर्न कमांड एंड कोची में आपकी सदर्न कमांड है, Indian Navy, okay, sea warriors. तो option number C, Sunil Chaudhary sir, I hope आपको आप समझ में आ गया होगा इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, कोच्चि केरल। कोच्चि को क्वीन ऑफ अरेबियन सी कहा जाता है, cds 2016 का क्वेश्चन है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, the rank of captain of Indian Navy, यानी इंडियन नेवी में जो कैप्टन की रैंक होती है इक्विवेलेंट होती है किसके, captain of Indian Army, group captain of Indian Air Force, lieutenant colonel of Indian Army और wing commander of the Indian Air Force. ये भी cds का क्वेश्चन है, देखते हैं इसका आंसर कौन देता है? पीडीएफ जरूर अवेलेबल होगा अगर आज यहाँ पर 50 स्टूडेंट होंगे। पीडीएफ जरूर अवेलेबल होगा अगर आज यहाँ पर 50 स्टूडेंट होंगे। तो सेशन को शेयर करो और देखो लाइक अभी तक किसी ने भी नहीं करा है, ओनली 11 लाइक। क्वेश्चन का लेवल देखो और उसके बाद तो सभी लोग जल्दी से सेशन को शेयर करो और लाइक करो फटाफट और इस क्वेश्चन का आंसर दो। The rank of captain of the Indian Navy is equivalent to the, चलो D option, wing commander of the Indian Air Force. Okay, wing commander, Abhinandan. Okay, Rahul C बता रहा है, दीपन चक्रवर्ती, सुनील चौधरी सर भी सी। देखो इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आ, ये रहे आपके कैप्टन, तो colonel Indian Army, group captain Indian Air Force, ठीक है। ग्रुप कैप्टन हरकीरत सिंह का नाम सुना है, Golden Arrows, squadron number 17 Indian Air Force Rafale, उसके वो लीडर है। जैसे कर्नल एक पूरे बटालियन के हेड होते हैं, ग्रुप कैप्टन एक पूरी स्क्वाड्रन के हेड होते हैं, ठीक है। ग्रुप कैप्टन एक पूरी स्क्वाड्रन के हेड होते हैं। सो ग्रुप कैप्टन इसका आंसर है। आप जब देखेंगे तो जब आप लेफ्टिनेंट को जाएंगे ना, यहाँ पर आपको एक सेकंड में दिखा देता हूँ। जब आप लेफ्टिनेंट के तौर पे जाएंगे तो आप लेफ्टिनेंट को तो कहलाएंगे आर्मी में, पहले सेकंड लेफ्टिनेंट होता था, सब लेफ्टिनेंट कहलाएंगे इंडियन नेवी में, फ्लाइंग ऑफिसर आपका किसमें कहलाया जाएगा आपका इंडियन नेवी में। फिर आपका captain, lieutenant, flight lieutenant, then major, lieutenant commander, squadron leader, okay, इस तरीके से आपका ये सिनर्जी होती है। I hope आप लोगों को आपका आंसर मिल गया होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर होगा group captain of the Indian Air Force, option number B. Okay, थोड़ा साइड में हो जाए, स्क्रीनशॉट लेना है, अरे बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और गाइस सेशन को लाइक और शेयर जरूर करेगा, बिल्कुल। Your friend is a squadron leader, hmm, very good. अगला क्वेश्चन, तो फ्रेंड कहाँ हुआ? वो तो बहुत एज में आपसे बड़े होंगे। ओके, फ्रेंड कहाँ हुआ? ओके, हाँ हाँ, स्क्रीनशॉट ही कर दो, स्क्रीनशॉट लेना। ओके, आप में से तो कई बच्चों के पास मेरा पर्सनल नंबर है, अब तो दिक्कत आ, लो स्क्रीनशॉट ले लो, रुक जाओ मैं हट जाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। I hope आप लोगों ने अब इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following statement is correct in relation to the Indian Air Force? Okay, जल्दी से बताओ अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हाँ हाँ, ये पेज भी होगा बिल्कुल पीडीएफ में, बिल्कुल सचिन।
Which of the following statement is correct in relation to the Indian Air Force? It has many bases in the friendly countries. It does not carry out joint exercise with any country. ये तो स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इंडिया तो आपका इंद्रधनुष हो गया, आपका रुद्रा हो गया, आपका टाइगर ट्रायम्फ हो गया, कितनी सारी तो इंडिया की क्या है military exercise, air force exercise हो गया, गरुड़ा हो गया, शिंशु मैत्री हो गया, तो कई सारे देशों के साथ है। It has separate maintenance command, no officer ever been elevated to the rank of marshal. नहीं, बिल्कुल रहे हैं एयर मार्शल अर्जन सिंह, ठीक है, इंडियन एयरफोर्स में रहे हैं एयर मार्शल अर्जन सिंह। 2015 या 16 में उनकी डेथ हुई है। 1965 में इंडियन एयरफोर्स के वो चीफ थे। और इंडिया के आ, कई सारे बेसिस नहीं हैं, ठीक है, बेसिकली एक यूएई में ही है जो अभी हाल फिलहाल में बना है। सो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, कि इंडियन एयरफोर्स की एक सेपरेट मेंटेनेंस कमांड है। और इस क्वेश्चन का आंसर हाँ सही है, ओके, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। अरे Suraj Sharma and Ocean King, please do not indulge in the useless thing, अपना फोकस रखो, फोकस रखा करो। भारत में बोलने की आज़ादी है, अपना यहाँ पे क्वेश्चंस पे ध्यान दो, यूजलेस कमेंट मत करो। It is a request to you, okay. तो it has own separate command. अगर यहाँ पे इंडियन एयरफोर्स की कमांड्स आप देखें तो इंडियन एयरफोर्स की कमांड कौन कौन सी है? Prayagraj, that is Allahabad, central command New Delhi में Subroto Park, Subroto Mukherjee Indian air force के पहले चीफ थे, chief of air staff. Gandhinagar south western command, ये आपका जो ऑपरेशन बंदर था, सर्जिकल स्ट्राइक, ये वेस्टर्न कमांड ने ऑपरेट करा था। गांधीनगर साउथ वेस्टर्न कमांड, इनका ध्यान केवल पाकिस्तान के लिए। देन तिरुवनंतपुरम आपका सदर्न कमांड, बेंगलुरु ठीक है training command, Nagpur maintenance command, and आपका शिलोंग में आपका पूरा नॉर्थ ईस्ट और चाइना के लिए आपका क्या है, eastern command. So Indian air force has how many commands? So Indian air force has seven commands, okay, सात कमांड है, उनमें से एक मेंटेनेंस कमांड भी है, ओके। हाँ हाँ बिल्कुल, वी आर चौधरी बनेंगे आपका थर्टी सितंबर को। राकेश कुमार सिंह भदौरिया रिटायर हो रहे हैं, ठीक है। अगला question, which of the following statement is not correct? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? तो जरा इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Let's see who will give the right answer of this question. बिल्कुल, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। हाँ ओके, बिल्कुल बिल्कुल, जय हिंद इकबाल शेख सर। इकबाल शेख सर हमारे अभी प्रेजेंटली इंडियन एयरफोर्स में वर्किंग है, तो इनसे आपको बहुत सीखने को मिलेगा। और रेहान जहाँ से तुम हो वहीं से हैं ये sir. Okay, so which of the following statement is not correct? BrahMos is a supersonic cruise missile made by Indian and Russian Federation. Correct statement है। The name BrahMos came from two river, Brahmaputra of India and Moskva river of Russia. Again it is a correct answer. Indian military scientists were capable for integrating BrahMos cruise missile with Sukhoi 30. बिल्कुल करेक्ट है, आपने ध्यान से सुना होगा। स्क्वाड्रन ट्रिपल टू टाइगर शार्क, ठीक है, tiger sharks, squadron triple two tiger sharks, ये आपका कहाँ पे है? तंजौर एयरबेस में है, ठीक है। तंजौर आपका तमिलनाडु में पड़ता, तंजौर एयरबेस है। मेरे दो स्टूडेंट अभी यहाँ पे वर्किंग है, वाई ग्रुप में है, एक क्यू आर टी में है दोनों, और एक वाई एयरमैन है दोनों। तो तंजौर एयरबेस यहाँ पे चाइना को ध्यान में रखते हुए इंडियन ओशन में इंडियन एयरफोर्स या भारत का दबदबा रहे तो इसको बनाया गया है, ठीक है। हाँ, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं, सुखोई अब भारत में बनता है या उसे असेंबल किया जाता है, लेकिन वो डीआरडीओ नहीं करता, उसे करता है HAL, Hindustan aeronautical limited. तो यही आपकी गलत स्टेटमेंट है और यही आपका आंसर होगा। सो, आप सभी लोगों ने इसका सही आंसर पकड़ लिया। सुनील चौधरी ने भी डी दिया, शिल्पी तिवारी ने भी डी दिया, सचिन ओके, गुड़िया यादव, हाँ हाँ ओके। चलिए अगला question, which of the following is not correct in respect of Andaman Nicobar command? It is the first integrated theatre command in India. बिल्कुल सही बात। अंडमान निकोबार को प्रोटेक्ट करने के लिए इसे एएनसी बोलते हैं। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों ही इनकी इंटीग्रेटेड कमांड है। अभी जनवरी में एक हमने एक्सरसाइज भी करी है इससे रिलेटेड, इसका नाम है आ, इसको इसका नाम था एम्पेक्स, ठीक है। दो करी थी, एक तो एम्पेक्स है और एक और था, हाँ बुल का, बुल स्ट्राइक आ गया ध्यान, बुल स्ट्राइक, दो एक्सरसाइज करी थी। बुल स्ट्राइक में तो बल्कि आपकी एसएफ एसएफ को यूज किया गया था, तीनों सर्विसेज की एसएफ को यूज किया गया था बुल स्ट्राइक। ये दो मिलिट्री एक्सरसाइज है अंडमान निकोबार को प्रोटेक्ट करने के लिए। इसका हेडक्वार्टर पोर्ट ब्लेयर में है, बिल्कुल सही बात। It is a commanded by 3 star general, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है। अब वो चाहे आर्मी का हो, नेवी का हो, एयरफोर्स का हो, ठीक है। लेकिन इसे वर्ल्ड वॉर टू में रेज नहीं किया गया था। वर्ल्ड वॉर टू में तो बल्कि इसको कैप्चर कर लिया गया था। शहीद द्वीप, स्वराज द्वीप, सुभाष चंद्र बोस ने इसका नाम रखा था। ये कमांड बनी है आपकी 2002 में, Okay, that is why ये स्टेटमेंट आपकी गलत है और यही इसका आंसर होगा, ठीक है, यही स्टेटमेंट गलत है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। बफरिंग हो रही है, हाँ थोड़ा वेदर के कारण बफरिंग हो रही है, कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देख लीजिएगा, ठीक है। तो बिल्कुल चलो अगला क्वेश्चन, लेट्स सी इस क्वेश्चन का आंसर कौन देगा। असम राइफल्स, बदलू राम का बदन जमी के नीचे है और हमें इसका राशन मिलता है। एक कितना गाना बढ़िया है। Badlu Ram, sorry Assam Rifles raise in 1825, ठीक है, 1825। फ्रेंड्स ऑफ हिली पीपल, तो इन्फेंट्री रेजिमेंट है इंडियन आर्मी की, बिल्कुल सही बात, यही है। राष्ट्रीय राइफल्स में तो आपकी सारी बटालियंस आती है। आरआर को 1993 में रेज किया गया था, ठीक है, और इसका जो मेन काम होता है काउंटर इंसर्जेंसी, ठीक है, एलिमिनेशन ऑफ टेररिस्ट, इसका बिल्कुल ध्यान था। हम्म, ये जो अभी एसएससी जीडी की भी वैकेंसी आई हुई है, ठीक है, एसएससी जीडी, और बच्चे काफ़ी प्रिपेयर भी कर रहे हैं, उसमें भी असम राइफल्स है। देखो असम राइफल्स है तो पैरामिलिट्री फोर्स, ठीक है, असम राइफल्स है तो पैरामिलिट्री फोर्स, लेकिन इसका जो ऑपरेशन है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस देखती है, खर्चा है इसका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स देता है। तो इस वजह से ये दो आपकी स्टेटमेंट गलत हो गई। और 1825 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर तो नहीं हुई होगी, ठीक है। तो असम राइफल्स है इंडियन आर्मी की इन्फेंट्री रेजिमेंट, लेकिन आती है पैरामिलिट्री फोर्सेस में है, ठीक है, आती किसमें है ये, पैरामिलिट्री फोर्सेस में। सो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ, चौधरी साहब ने बिल्कुल आंसर नहीं दिया है। हम्म, वेरी गुड। विशाल वैष्णव, हेलो, जय हिंद आपको। चलो वेरी गुड, समझ आ गई ये बात, क्लियर हो गया होगा पॉइंट। और सेशन को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। Which of the following is correct, इनमें से करेक्ट कौन सा है? Infantry regiment is also known as mechanised infantry regiment, बिल्कुल गलत बात। इन्फेंट्री रेजिमेंट आपकी अलग होती है, मैकेनाइज आपकी जो आर्मर्ड कोर होती है उसमें जो पैदल सेना होती है उसे मैकेनाइज इन्फेंट्री बोलते हैं। तो infantry regiment is also known as mechanised. BMP जो यूज करते हैं वो आपके मैकेनाइज इन्फेंट्री के होते हैं, तो ये आपका रॉन्ग हो गई स्टेटमेंट, ठीक है। Corps of electrical and mechanical engineer is subsumed in the corps of engineer, नहीं, ये भी गलत है। जितने भी इंजीनियरिंग ब्रांच हो, सिग्नल हो, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, सिविल हो, वो सारा आपका इंजीनियर कोर के अंदर आते हैं, कोई पर्टिकुलर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के अंदर ही नहीं आते हैं। आर्मी मेडिकल कॉर्प्स और आर्मी डेंटल कॉर्प्स, ओके, ये आपका सेपरेट है? नहीं, ये आपका आर्मी मेडिकल कोर के अंडर आते हैं, ठीक है, तो ये भी आपका रॉन्ग हो गया। Army has its own air defence, जी हाँ बिल्कुल ये करेक्ट है, आर्मी का अपना आर्मी एयर डिफेंस है, ठीक है, ए डी हम इसे बोलते हैं, आर्मी एयर डिफेंस, जिसमें हम आकाश मिसाइल, पृथ्वी मिसाइल को इंडियन आर्मी यूज करती है। So that is why option number D इसका राइट आंसर होगा। शेख महबूब हसन नहीं, option number B is the wrong answer. Okay, and, uh, Sachin बिल्कुल सही। So question of this answer, answer of this question is option number D. आज वैसे मैं रोज हिंदी में कराता हूँ, लेकिन ये क्वेश्चन बनाते वक्त समय लग गया, इसे हिंदी में कन्वर्ट नहीं कर पाया आज मैं, ठीक है, ये मैं मानता हूँ। चलिए अगला question, which command of which of the following is not one of the commands of Indian Army. तो इंडियन आर्मी की कौन सी कमांड इनमें से नहीं है? South Western command, North Eastern command, Central command, army training command. तो जल्दी से बताइएगा इनमें से कौन सी कमांड नहीं है इंडियन आर्मी की। Question number 9, let's see कौन देता है इसका आंसर, और सेशन को लाइक और शेयर जरूर करेगा। बताओ बच्चों क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का answer? Option number A, option number B, option number C या ऑप्शन नंबर डी। इसका आंसर हम देखते हैं यहाँ पर इमेज में। अब देखो इंडियन आर्मी की 7 कमांड है। सबसे पहले उधमपुर में नॉर्दर्न कमांड, फिर चांदी मंदिर चंडीगढ़ में आपका वेस्टर्न कमांड, पुणे में सदर्न कमांड, ओके, जयपुर में south western command, eastern command Kolkata, central command south Lucknow और ट्रेनिंग कमांड आपका शिमला, ठीक है। लेकिन आपका कोई नॉर्थ ईस्टर्न कमांड नहीं है, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न के लिए हमारी कोई कमांड नहीं है। ईस्टर्न कमांड ही नॉर्थ ईस्टर्न कमांड को देखती है, ईस्टर्न कमांड भी नॉर्थ ईस्टर्न कमांड को देती है। तो which of the following is not a command of Indian Army, that is North Eastern Command, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी। तो सभी का गलत। देखो आज बाउंसर पे बाउंसर आ रहे हैं आपके, आईपीएल चल रहा है ना, तो आज गुगली, दूसरा बाउंसर, कैरम बॉल, सारी चीज आपको पड़ रही है। अभी तो जस्ट शुरुआत, अभी तो आपको आगे और देखने को मिलेगा, ठीक है। आप लोग बने रहिए। देखो कितना जज्बा है आप लोगों में आर्म फोर्सेस में जाने का, आज पता लग जाएगा। जरा दो इस क्वेश्चन का answer. Which of the following is not a signify a battle tank. इनमें से कौन सा एक बैटल टैंक नहीं है?
लेट्स सी कौन इसका आंसर देगा। T five K nine, T seventy two, T ninety. इसी तरीके के क्वेश्चन ये cds में आए हुए क्वेश्चन है। कोई अगर मेरे पास किसी का <laughs> नंबर हो, मेरे को पर्सनली कॉल करना, मैं साल बताऊंगा, क्वेश्चन नंबर बताऊंगा, जाके यूपीएससी के प्रीवियस ईयर में चेक कर लेना। Okay, which of the following does not signify a battle tank? T fifty five, K nine, T seventy two, T ninety. Let's see इसका आंसर कौन देगा, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। शिल्पी तिवारी ने इसका आंसर दिया है बी। ओके, संजना शुक्ला ने भी इसका आंसर दिया है बी। देखिए टी फिफ्टी फाइव नाइनटीन सेवेंटी फाइव की वॉर में भी हमने इसे यूज किया था। Bhishma, Bhishma. T seventy two main battle tank है अर्जुन, अभी अपग्रेड करा है। टी नाइनटी अजय। और ये जो है ना, ये एक हमारी बोफोर्स की तरह 155 कैलिबर की क्या है, आर्टिलरी है, सर्वत्र इज्जत और इकबाल, जैसे बोफोर्स गन है हमारी, ठीक है। इंडिया कौन कौन सी यूज करता है, एक तो बोफोर्स, सर्वत्र इज्जत और इकबाल, ये आर्टिलरी का नारा है बोफोर्स। और अमेरिका से हमने ली है लाइट हॉइट्जर गन, ठीक है, एम ट्रिपल सेवन। तो ये आप जो देख रहे हो के नाइन, ये आर्टिलरी है, दिखती टैंक जैसी है लेकिन है आर्टिलरी की गन ये, ठीक है, है तोप, ओके, है तोप। AFCAT की क्लासेस का सब्सक्रिप्शन कैसे मिलेगा, I will tell you later on, first focus on this lecture mister Kunal. Okay, so K nine Vajra, it is a artillery gun. Okay, now अब ये तो आपके दिल दिमाग में होनी चाहिए, जरा इसे अरेंज करना। Okay, north to south, south to north. देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कौन देता है। हट गया हूं मैं, जरा बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, ठीक है, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। ओके, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer of this question? Okay, what will be the answer of this question? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। और भाई देखते हैं आज इस क्वेश्चन का आंसर कौन स्टूडेंट देगा। आज मैं मान जाऊंगा जो इस क्वेश्चन का आंसर देगा, मैं मान जाऊंगा जो इस क्वेश्चन का आंसर देगा कि आप लोगों को वाकई में है वो जज्बा। अब भाई इसे आईएमए को कौन नहीं जानता, Dehradun, established in 1932, OTA Chennai, अब यहीं से आइडिया लगा सकते हैं कि भाई जिसमें टू लास्ट में होगा, नॉर्थ टू साउथ पूछा गया है, वो आंसर होगा, यानी चेन्नई से नीचे तो कोई होगा नहीं, थोड़ा रीजनिंग भी। National defence academy Pune Khadakwasla, national defence college Delhi, मेरी जान आईएनए जो है, ठीक है। College of defence management logistic होता है, ये आपका है सिकंदराबाद, सिकंदराबाद तेलंगाना, ओके। और यहाँ पे आपका सिकंदराबाद में आपका नेशनल पुलिस एकेडमी भी है। तो नॉर्थ साउथ तक देखा जाए तो नंबर वन, देन आपका नेशनल डिफेंस कॉलेज फोर, तो आपका ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, option number B. Ashish Lal को गुड इवनिंग, सचिन शुक्ला, जीपन चक्रवर्ती, अरे वाह, Prashant Kumar very good, Iqbal Sheikh sir बहुत बढ़िया, शिल्पी तिवारी बहुत बढ़िया। आ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। मैच करो। अब मेरे ख्याल से इकबाल शेख सर आप आ, आपको तो बिल्कुल इसका आंसर सही देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारे फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं और इनकी इनसे रिलेटेड स्क्वाड्रन मैंने पूछी आपसे, ठीक है। ये फाइटर एयरक्राफ्ट है और इनसे, क्योंकि ग्लोब मास्टर और ये अभी जैसे अफगानिस्तान से इंडियंस को लाया गया था, तो ग्लोब मास्टर वहाँ पे सपोर्ट करने के लिए हमने काफ़ी सारा एम्यूनेशन भी पहुँचाया। अपाचे हेलीकॉप्टर, तेजस, आपने एयरफोर्स में अभी तक एक ही पर्सन को क्या मिला है, परमवीर चक्र मिला है, फ्लाइट लेफ्टिनेंट निर्मलजीत सिंह सेखो। उन्होंने गैनेट विमान से एफ एटी सिक्स सैबर विमान से उड़ाए थे सिक्स श्रीनगर में। उनकी जो स्क्वाड्रन थी वो थी फ्लाइंग बुलेट्स। पिछले साल इसको दोबारा से रेज किया गया, तेजस की स्क्वाड्रन है, ठीक है। सुखोई थर्टी एम के आई मैंने आपको बताया, टाइगर शार्क्स, तो ए का फोर और बी का वन, ओके, ए का फोर बी का वन, तो आपका सी का क्या हो जाएगा थ्री, ठीक है, सी का थ्री यानी ग्लैडिएटर्स। अपाचे क्या है, एक अटैक हेलीकॉप्टर है। अपाचे क्या है, एक अटैक हेलीकॉप्टर है। ओके आशीष लाल सर जय हिंद सर, हम नॉर्मल करते हैं बस, आई होप आप सीएससी को क्लियर करें और नेशन की सर्विस में जाएं। और ग्लोब मास्टर आपका स्काई लॉर्ड्स, ठीक है, स्क्वाड्रन नंबर 81, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी। बहुत बढ़िया, आज तो सभी लोग बहुत बेहतरीन तरीके से आंसर दे रहे हो, लेकिन एक वो है, मतलब यार थर्टी स्टूडेंट तो होने चाहिए आज, थर्टी स्टूडेंट तो होने चाहिए। खैर कोई बात नहीं। ये अगला क्वेश्चन, हम्म, ये क्या है? मिसाइल्स हैं। ये क्या है? हमारी मिसाइल्स हैं। चलिए अब देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कौन कौन रणबांकुरा देगा। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर। प्रशांत कुमार, सचिन शुक्ला, शिल्पी तिवारी, जल्दी से बताइएगा what will be the answer of this question. Astra, Akash, Sagarika, Nirbhay, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर कौन व्यक्ति आज देगा। Let's see. अरे मेरी टी शर्ट का ये बटन खराब हो गया क्या? अच्छा बटन है ही नहीं यहाँ पे। ओके let's see कौन देगा इस क्वेश्चन का आंसर। हम्म, जल्दी से बताओ what will be the answer of this question. और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करो। देखिए ऐसा कंटेंट आपको शायद कहीं ना मिले, शायद, क्योंकि मैं कोई अनोखी चीज़ तो करता नहीं हूँ, ठीक है, लेकिन ऐसा कंटेंट शायद आपको और कहीं ना मिले जो इतना इंटरेस्टिंग भी हो, पता भी लगे आपको। से मे बी एसएसबी में पूछ ले। सी ऑप्शन बता रहे हैं। देखो अस्त्रा डीआरडीओ ने बनाई है, beyond visual range medium air to air missile है, ठीक है। Astra. Akash surface to air missile है, सैम, ठीक है। आकाश क्या है? Surface to air missile, SAM. Sagarika Arihant submarine से सबमरीन अंडर वाटर होती है और बैलिस्टिक मिसाइल होती है, के नाइन बोलते हैं इसे हम, के नाइन और K four, submarine launch ballistic missile. और निर्भय क्या है? शॉर्ट रेंज, ब्रह्मोस की तरह क्रूज मिसाइल है, लेकिन शॉर्ट रेंज क्रूज मिसाइल है। सो ए का थ्री, तो जिन्होंने, हाँ अरे कुणाल भारद्वाज सर, मैं क्लास के आ, लास्ट में आपको बता दूंगा कैसे सब्सक्रिप्शन मिलेगा, अभी आप इसे जरा ध्यान दीजिएगा। ओके, हम्म, तो ए का थ्री, बी का वन, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अश्विन शिंदे बरोबर नहीं है आंसर तुम्हारा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। स्क्रीनशॉट, अरे पीडीएफ ले लीजिएगा आप, ठीक है। बाकी मेरा कोई टेलीग्राम चैनल जानता हो तो वो जरा बता देगा, मैं उसको बता दूंगा, ठीक है। <clears throat> चलिए, <clears throat> Indian army counter insurgency school कहाँ पे है? काउंटर इंसर्जेंसी, जहाँ पे जंगल वॉरफेयर दिखाते हैं। मेरा भाई बताता है कि जब वो पत्तियों को भी खाना होता है ना, तो पत्तियों को पहले यहाँ कान पर रगड़ते हैं, इधर आर्म पिट्स में इधर रगड़ते हैं। अगर वो खाने लायक नहीं होगी तो आपको इरिटेशन होगी, मतलब ऐसे काउंटर इंसर्जेंसी। अब बेलगांव में तो आपका क्या है, घातक कमांडो कोर्स होता है, ठीक है, घातक कमांडो कोर्स होता है। और एयरफोर्स की भी जो एक्स वाई की जो बेसिक ट्रेनिंग होती है ना, वो बेलगांव से ही होती है शुरू। ओके, हाँ ठीक है, दस बजे ओवर होगा सर, ठीक है। बेलगांव घातक कमांडो कोर्स, ठीक है, घातक कमांडो कोर्स ये चीज है यहाँ पे बेलगांव में होता है। गुलमर्ग में आपका क्या है? हॉर्स। गुलमर्ग में क्या है आपका? हॉर्स। जिसकी भी पोस्टिंग सियाचिन में होती है उसे पहले हॉर्स में जाना पड़ता है। High altitude warfare school, high altitude warfare school, submarine की ट्रेनिंग, ठीक है, सबमरीन एंड सबमरीन की जो ट्रेनिंग होती है आपकी वाइजैग में होती है, ठीक है। और आगरा में तो सभी इंडियन एयरफोर्स का क्या है, आगरा में पैराट्रूपर स्कूल है, पीटीएस। और इसका आंसर है वेरंगटे, मिजोरम में पड़ता है Vairengte, option number D. Okay, option number D इसका राइट आंसर है, वेरंगटे। इंडियन आर्मी की काउंटर इंसर्जेंसी स्कूल कहाँ पे है? Vairengte, option number D. Sir ji check करो एक बार प्लीज, बी का चार लगा, नहीं नहीं, काउंटर इंसर्जेंसी आपका ये है, जंगल वॉरफेयर दिखाते हैं इसमें, ठीक है। हम्म हम्म कौन सा इसका मैचिंग में थोड़ी गड़बड़, एक मिनट, आ, आ, एक सेकंड, ए का थ्री, ओ अरे मैंने ये इसका इसका गलत आंसर लगा दिया, सॉरी, मैंने फोर देख लिया। ए का थ्री होगा, ठीक है, बी का वन होगा, ए का थ्री बी का, अरे हाँ ये थोड़ा ऑप्शन में गड़बड़ है, इसका आंसर होगा three one four, three one four two, three one four two. Okay, ये इसका ऑप्शन गलत है, सॉरी, ये ये मेरे से एक गलती हो गई, ठीक है, हाँ थ्री वन फोर टू, ये इसका ऑप्शन गलत है, पता नहीं क्या सस्ता नशा कर रखा होगा मैंने। चलिए, प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड्स सिक्सटी फर्स्ट, नाम नहीं बताऊंगा, ये अभी पूरे वर्ल्ड में ऐसी ओनली फोर्स है, तो ये आपकी जो है, और इसमें प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड्स में राजपूत, जाट और सिख, ये तीन ही कम्युनिटी के सोल्जर जाते हैं, और वो आपके पैरा एसएफ के होने चाहिए, छः फुट हाइट होनी चाहिए। तो regiment of artillery, mechanised infantry, infantry regiment या कैवलरी रेजिमेंट। आप देखते हो ना जब हमारे राष्ट्रपति रिपब्लिक डे में आते हैं, सिक्सटी फर्स्ट कैवलरी, ठीक है, सिक्सटी फर्स्ट कैवलरी रेजिमेंट है प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड की, ठीक है। ये आपकी जो है ना 1773 में बनी थी, ठीक है, 1773 में ये रेजिमेंट को रेज किया गया था, ओके, कैवलरी रेजिमेंट, ओके, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। <clears throat> आकाश क्रूज मिसाइल नहीं है, किसने कहा आकाश क्रूज मिसाइल है? Akash air surface to air missile है। ओके, एयर डिफेंस में काम आती है आकाश मिसाइल, ठीक है। हम्म next question, who is the designer of Paramvir Chakra? अब देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। Who is the designer of Paramvir Chakra? और सबसे लास्ट परमवीर चक्र किसे मिला था ये बताएगा, ठीक है। Who is the designer of, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आया है, of Paramvir Chakra. Who is the designer? Vikram Ramji Khanolkar, Savitribai Khanolkar, क्या होगा इसका answer? Okay, who is the designer of Paramvir Chakra? सबसे पहले परमवीर चक्र मिला था चार कुमाऊं के, ठीक है, चार कुमाऊं के मेजर सोमनाथ शर्मा। और what a coincident, major Somnath Sharma, what a coincident कि ये जो मेजर सोमनाथ शर्मा है इनका संबंध कहाँ से है? पालमपुर से है। कहाँ से है? पालमपुर से है। और एक चीज और मैं बताऊं, लास्ट परमवीर चक्र शेरशाह को मिला, ठीक है, you know very well who is Sher Shah, okay, legend captain Vikram Batra. और वो भी, इनका भी रिलेशन कहाँ से है? पालमपुर से। के एम करियप्पा साहब पहले इंडियन थे जिन्होंने इंडियन आर्मी की कमान को संभाला था। ये 15 जनवरी 1950 को इन्होंने इंडियन आर्मी की कमांड संभाली थी और 15 जनवरी इसी वजह से आर्मी डे के तौर पर हम सेलिब्रेट करते हैं। सबसे कम उम्र में परमवीर चक्र जिनको मिला है उनका अब तो रिटायर हो गए, ऑनररी कैप्टन सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव, उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर अहीर गांव से आते हैं। ओके, सो आपका इस क्वेश्चन का आंसर है सावित्रीबाई खलोलकर, इन्होंने परमवीर चक्र का डिजाइन करा है। Okay, very good, option number B इसका राइट आंसर है, ठीक है। फिर which of the following LMG inducted by Indian army from Israel? Israel से अभी हम दो वेपन्स को यूज करते हैं, एक तो टवार, टवार को यूज करते हैं, बुलपप डिजाइन होती है, स्पेशल फोर्सेस आपका यूज करती हैं, एंड एक और है एक्स नाइन्टी फाइव, ये आपका CAPF यूज करती है, specially cobra commando battalion for resolute action, cobra use करती है, और इसको हमारी सारी एसएफ यूज करती है, मार्कोस, पैरा एसएफ, गरुड़ कमांडोज। अब इजराइल से हमने एक लाइट मशीन गन ली है, एनएमजी ली है, उसका नाम क्या है? सिग्मा, टेवोर, नगेव, अस्मी। सो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? मानेकशा पहले फील्ड मार्शल थे, ठीक है, मानेकशा पहले फील्ड मार्शल तो फिर दूसरे फील्ड मार्शल करियप्पा साहब को बनाया गया था। आईएमए में जाओगे तो मानेकशा, थिमैया, करियप्पा, ये बटालियन भी है वहां पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, नगेव। अब इनके बारे में हम देख लेते हैं, असमी, ट्रावॉर, सिग्मा सिक्स क्या है। तो यहाँ पे देखो, ये है नगेव लाइट मशीन गन, ठीक है, हंड्रेड का इसका राउंड का होता है, और इसमें ना ये प्लास्टिक बैग टाइप मैगजीन होती है, तो वेट लाइट करने के लिए बना रखा है, काफ़ी हाई फायर रेट होता है। ये हमने यूएसए से ली है सिग्मा 76 सॉसर राइफल्स, अभी इंडियन आर्मी में इसे रिक्रूट किया गया है। Then this is Garud commando with Tavor 21, और इंडिया ने एक अपनी एसएमजी बनाई है, सब मशीन गन, जिसमें सब मशीन गन क्या होता है, जिसमें आपका पिस्टल के राउंड होते हैं, CQB close quarter combat में इसको यूज किया जाता है, ठीक है। तो अभी तक हम हैकलर एंड कॉच की एम पी फाइव यूज करते थे, अब ये हमने बनाई है अस्मी, और इसको बनाया है प्रसाद ए बंसोद ने, ठीक है, डीआरडीओ के साथ मिलके। सो गाइस, सेशन को लाइक और शेयर जरूर करो फटाफट। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, अब बताओ, Marcos the few the fearless, NSG, सर्वोत्तम सिर्फ सुरक्षा है, अपने माथे का नक्शा है। गरुड़ कमांडोज, इनका मेरे को आदर्श वाक्य सबसे बढ़िया लगता है गरुड़ कमांडोज का, प्रहार से सुरक्षा, ऑफेंस बाय डिफेंस, और para F S F, one man apart every man emperor, और इनका आदर्श वाक्य है शत्रु जीत। तो आपको बताना है इन सबको रेज कब कब किया गया था। देखो सबसे नई जो स्पेशल फोर्स है ना वो आपकी गरुड़ कमांडो है, ठीक है, गरुड़ कमांडो है सबसे नई स्पेशल फोर्स, 2004 में इसको रेज किया गया था। फिर उसके बाद एक ध्यान रखिएगा, national security guard operation blue star 1984, और फिर प्रधानमंत्री जी की आ, की हत्या भी कर दी गई थी इंदिरा गांधी जी की, तो तब दो फोर्स एग्जिस्ट हुई इंडिया में। काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन के लिए एनएसजी को बनाया गया, प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी के लिए स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप बनाया गया। यानी एनएसजी के फाउंडेशन आपका अभी सितंबर में ही होता है, आपका 1986 में होता है, ठीक है। फिर आपका मार्कोस, ये आपका नेवी सील्स की तर्ज पर 1987 में रेज की गई थी। पैरा एसएफ, देखो parachute regiment of second world war 1942 में बनी थी, लेकिन उसको पैराशूट रेजिमेंट अलग है, पैरा एसएफ अलग है। पैरा एसएफ स्पेशल फोर्सेस को 1966 में रेज किया गया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए का फोर, बी का थ्री, यानी option number B. Okay, option number B इसका राइट आंसर होगा। वेरी गुड, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Match the following, Indian army में इंडियन नेवी और national command authority. National command authority जो न्यूक्लियर वेपन्स को लॉन्च करना है या नहीं करना है उसका निर्णय लेती है। तो नेशनल कमांड अथॉरिटी, तो ए का डी का क्या हो जाएगा, डी का ये क्या क्वेश्चन हो रहा है, डी का वन, ये क्या है, इंडियन नेवी में तीन कमांड है, ठीक है सही है। इंडियन एयरफोर्स में सिक्स कमांड है, इंडियन आर्मी में फाइव। ये क्वेश्चन मैंने गलत बना दिया लगता है। वन टू थ्री, ये क्वेश्चन का मीनिंग क्या है देखूं जरा, क्वेश्चन किस हिसाब से, थोड़ा ये क्वेश्चन मैंने गड़बड़ कर रखा है कुछ इसमें, इसके ये मैच नहीं हो रहे। इसका वन टू थ्री फोर ही आंसर होना चाहिए, इसका आंसर होगा वन टू थ्री फोर ही होना चाहिए इसका आंसर। और आर्मी की सेवन कमांड्स होनी चाहिए इसमें, और एयरफोर्स की भी सेवन कमांड्स होनी चाहिए। गलत है ये क्वेश्चन, छोड़ो। इंडिया का फर्स्ट मिसाइल पार्क अग्निप्रस्थ कहां पर सिचुएटेड है? अग्निप्रस्थ, ठीक है, हम्म okay, India's first missile park Agniprastha is situated in which of the following states? Kolkata, Mumbai, Visakhapatnam, Paradip. Mister Kartikeya, एक क्वेश्चन आता है इसका डिफेंस का, एक या दो, उसके लिए वो पर्टिकुलर जीएस की इस क्लास है उसको स्पॉइल नहीं किया जा सकता। ये आपको यहाँ पे तो उतना ही करा रहा हूँ। ओके, जल्दी से बताओ अग्निप्रस्थ, तो अग्निप्रस्थ आपका जो है विशाखापट्टनम में, ठीक है, कहाँ पे है? विशाखापट्टनम। अग्निप्रस्थ था विशा वाइजैग विशाखापट्टनम में ही, एक मिनट, अग्निप्रस्थ विशाखापट्टनम में है, पारादीप में है। मिसाइल पार्क भारत का पहला missile park in India, INS Kalinga, okay हम्म सही है, वो सही बता रहा हूँ, विशाखापट्टनम में ही है, आईएनएस कलिंग में है ये, ठीक है, आईएनएस कलिंग में, सही है सही है, option number C INS Kalinga में है ये, ठीक है, इंडियन नेवल शिप कलिंग में। मैं दरअसल ये आईएनएस कलिंग याद था ना, इस वजह से मेरे को ध्यान आ रहा था कि कहीं पारादीप में ना हो। अगला क्वेश्चन, अभी ये इंडिया के कुछ लेटेस्ट मिसाइल हैं और इसमें आपको देखना है। तो रुद्रम अभी पिछले साल ही ये टेस्ट करा है, ये इंडिया की पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल है, ठीक है, एंटी रेडार मिसाइल है। ए सेट जो है आपका मिशन शक्ति 27 मार्च 2018 को, ठीक है, A set anti satellite missile है। ओके, तो ए का टू, ठीक है, ये भी ऑप्शन गलत है इसके, ओहो ये ये गलत है ऑप्शन, ठीक है। ए का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है, ये ऑप्शन गलत हो गया यार, मजा खराब हो गया। नाग क्या है? नाग आपकी एक बैलिस्टिक मिसाइल है या आपकी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, जल्दी से बताइएगा, ऑप्शन रॉन्ग है। हम्म हम्म ठीक है, तो नाग जो है ना आपकी <clears throat> एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, ध्यान रखिएगा। और ये धनुष जो है आपकी क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। धनुष क्या है, बैलिस्टिक। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो होगा आपका ए का टू, बी का फोर और सी का वन और थ्री, टू फोर वन थ्री। ये ऑप्शन ही पता नहीं पिछले ऑप्शन वाले ही चल गए ये। ओके, ऑपरेशन बंदर, आपका ऑपरेशन बंदर यानी सर्जिकल बालाकोट स्ट्राइक। ओके, तो बताओ ऑपरेशन बंदर जो है वो किसने ऑपरेट करा था? ऑपरेशन बंदर तो आपका वेस्टर्न कमांड ने इसको ऑपरेट करा था, ठीक है, वेस्टर्न कमांड। ये प्लेन झांसी से उड़े थे, ठीक है। अगर आप इंडिया का मैप देखें, झांसी, इन्होंने जो स्ट्राइक करी थी ना वो कुछ इस तरीके से करी थी, जितना मेरे को जानकारी हुई है डिफरेंट तरीके से आपको बताता हूँ। ऑपरेशन बंदर क्या था, क्योंकि पाकिस्तान के पास भी अच्छा चुन्नू मुन्नू फोर्स तो है नहीं उसकी, ठीक है, वेल डेवलप्ड है, तो उसके रेडार को चकमा देने के लिए क्या किया, यहाँ पुणे से और गांधीनगर से, ठीक है, सुखोई थर्टी एम के आई को, ठीक है, ऑपरेशनल कर दिया गया। और यहाँ पर हम क्या चलाने लगे, कैप चलाने लगे। कैप का फुल फॉर्म होता है कॉम्बैट एयर पेट्रोल, और वो सुखोई सारे विमान इधर उड़ने लगे। पाकिस्तानीज को लगा, पाकिस्तान पाकिस्तान को लगा कि यहाँ पर आ, आपका बहावलपुर जहाँ पे लश्कर तैयबा का हेडक्वार्टर है, तो उन्होंने अपने एफ सिक्सटीन यहाँ पर डिप्लॉय कर दिए। फिर यहाँ पे झांसी है, यहाँ से हमारे मिराज टू थाउजेंड उड़े और सीधा हिमालय की ओर हो जाए। अब यहाँ से पाकिस्तान के रेडार को पिक करना बड़ा मुश्किल था और उन्होंने हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के ऊपर अपना टॉपअप करा। टॉपअप का मतलब हो गया अपने टैंक्स को फुल करा और फिर इसके होते हुए यहाँ पर हनुमान जी की तरह गए, बम गिरा के वापस आ गए। इतनी देर में इन्हें यहाँ तक पता चलता, तब तक हम अपनी टेरिटरी में वापस आ गए थे, क्योंकि जो स्पाइस बॉम्ब हमने यूज़ करे थे उसकी एक स्टैंड ऑफ कैपेबिलिटी होती है, उसे टारगेट से 60 किलोमीटर 70 किलोमीटर पहले ही लॉन्च करना होता है, फिर वो अपने आप जाता है।
इकतीस मार्च तक हमारे पास कितने राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट हो गए थे? अब तो ये इसका आंसर मेरे को भी ध्यान नहीं है। ओके, हाँ, ओके, तो रौनक नंदा, हाँ बिल्कुल एक ऑलरेडी चल रहा है, आप उसे भी कर सकते हो, ठीक है। So how many Rafale fighter planes reached India till 31 March 2021? तो मेरे ख्याल से 14 आ गए हैं, ठीक है, 14, अब तो और भी आ गए हैं, तो ये नंबर इंक्रीज ही हो रहा है क्योंकि इस साल तक सारी डिलीवरी पूरी करनी है। अगला क्वेश्चन, अब ये मैंने क्वेश्चन कराया था और ये AFCAT में आया था क्वेश्चन। अब ध्यान रखिएगा, राफेल में कौन कौन सी आपकी मिसाइल यूज होती हैं, तो राफेल में आपकी ये तीनों ही मिसाइल यूज होती हैं, स्कैल्प, मीटियोर, हैमर, ठीक है, स्कैल्प, मीटियोर, हैमर, ये तीनों ही मिसाइल आपकी राफेल विमान में यूज होती हैं। तो ऑल ऑफ द अबव इसका राइट आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सर्वोत्तम सिर्फ सुरक्षा है, अपने माथे का नक्शा है, ठीक है, हम है ना है ना हिंदुस्तान, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का आदर्श वाक्य, ठीक है, सर्वोत्तम सिर्फ सुरक्षा है, अपने माथे का नक्शा है, हम है ना है ना हिंदुस्तान। अभी आपको इससे पहले मैंने सारी चीज एक एक करके बताई थी। अगला question, which of the following aircraft is air to air refueller of Indian Air Force? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer of this question? Okay, and guys session को लाइक शेयर जरूर करेगा। Okay, C seventeen Globemaster, I L seventy six, I L seventy eight जिसे इल्यूशन बोलते हैं, सी वन थर्टी जे हरकुलिस। तो आपको ये बताना है कि which of the following aircraft is a air to air refueller of Indian Air Force. Okay, let's see, देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइएगा। यशवनी सैनी ने इसका आंसर एकदम करेक्ट बताया है, दैट इज इल्यूशन 78, ठीक है, इल्यूशन 78, ऑप्शन नंबर सी। देखिए दिस इज इल्यूशन 78, ये एयर टू एयर रिफ्यूलर है, and this is Globemaster C seventeen, this is super thirty J Hercules, ये स्पेशल फोर्सेस है। ये जो आप पिक देख रहे हो ये दौलत बेग ओल्डी में लैंड कर रहा है, 2013 की ये पिक्चर है, वर्ल्ड की हाईएस्ट एयर स्ट्रिप है, उस पर इसने लैंड करा था और इसे बहुत कम रनवे चाहिए होता है टेक ऑफ और लैंडिंग के लिए। ओके, यार एक इमेज क्यों नहीं आई इसमें, इल्यूशन 176 की एक इमेज नहीं आई इसमें। चलिए अब आपको बताना है ये दो प्लेन कौन से हैं, जरा देखूं आप लोग गेस कर सकते हो कि नंबर वन प्लेन कौन सा है, नंबर टू कौन सा है प्लेन, जरा बताओ इनमें से कौन सा प्लेन कौन सा है। ओके हम्म ओके जी हाँ बिल्कुल। तो आप जरा बताइएगा इसमें सेकंड नंबर प्लेन कौन सा है और फर्स्ट नंबर प्लेन कौन सा है। इंडियन एयरफोर्स वाले के जो हैं वो जरा ज़रूर ध्यान से बताइएगा, AFCAT के स्टूडेंट भी होंगे। Let's see who will give the right answer. Number one plane कौन सा है, नंबर टू कौन सा है? Okay very good Kartikeya. Number one Sukhoi, Sukhoi नहीं है ये। नंबर वन तेजस, बिल्कुल तेजा <laughs> तेजस लिख दिया, तेजस। और number second that is Mirage 2000। अभी हम सेकंड हैंड मिराज 2000 भी ले रहे हैं, किससे? आपसे कहाँ से? फ्रांस से। ओके अब इन दो प्लेन्स को बताओ। और ये रिसेंटली रिटायर हुए हैं 2019 और 2020 में। ये कौन सा प्लेन है और ये कौन सा प्लेन है, ठीक है, ये दोनों रिटायर हुए हैं, ठीक है। तो देखो ये है मिग 27 बहादुर, 2019 में इसको रिटायर कर दिया गया है। और फिर जैगवार, ये शमशेर, ये इंडिया में अभी भी है, ग्राउंड अटैक एयरक्राफ्ट है, ये रिटायर नहीं हुआ, सॉरी ये रिटायर नहीं हुआ। ये ग्राउंड अटैक आपका एयरक्राफ्ट है जैगवार, और ये आपका न्यूक्लियर वेपन को ले जा सकता है, ठीक है, ये आपका न्यूक्लियर वेपन को ले जा सकता है। ये आपका जैगवार, इसे हम शमशेर बुलाते हैं, क्या बुलाते हैं इंडियन एयरफोर्स में निकनेम शमशेर। ओके अब ये प्लेन कौन सा है ये बताओ। ये एयरफोर्स का वर्जन है, ये नेवी का वर्जन है, ये कौन सा प्लेन है जरा बताओ। लेट्स सी कौन इसका आंसर देगा। ये प्लेन कौन सा है? दोनों ही एक ही प्लेन है, ये नेवी वर्जन है, ये इंडियन एयरफोर्स। ऐसा कौन सा प्लेन है जो इंडियन नेवी भी यूज करती है, इंडियन एयरफोर्स भी यूज करती है? ओके हम्म ऐसा कौन सा प्लेन है जो इंडियन नेवी भी यूज करती है और इंडियन एयरफोर्स भी यूज करती है, बताओ। सुखोई 30 MKI नहीं, सुखोई 30 तो आपका इंडियन नेवी यूज ही नहीं करती है। सुखोई नहीं, एक ही प्लेन है ये, एक ही प्लेन है, एक नेवी का वर्जन है और एक एयरफोर्स का वर्जन है। दिस इज मिग 29, ठीक है। अब बताओ इनमें से कौन सा सुखोई है? ये नंबर वन, नंबर टू, जल्दी से बताओ इनमें से कौन सा सुखोई है। Which of the following is a Sukhoi aircraft? This one और दिस वन? कौन सा सुखोई एयरक्राफ्ट है? ये नंबर वन है, ठीक है, ये नंबर टू है। लेट्स सी कौन देता है इसका आंसर। इनमें से सुखोई एयरक्राफ्ट कौन सा है?
इनमें से सुखोई एयरक्राफ्ट कौन सा है? Let's see. Number one Arpana Sharma, number two Raunak Nanda ने बताया नंबर टू इज सुखोई। सुखोई की सबसे पहली पहचान जो है वो इसके ये वाले साइड विंग्स है, इसके कारण इसकी मनूवरिंग बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। So this is Sukhoi, okay, and this is MiG twenty nine M K I, okay, ये सुखोई है आपका, ठीक है। इस राइफल का नाम बताइए, what is the what is the name of this rifle? Okay, it's me Verma, hello, how are you? So अब बताइएगा। वेरी गुड शिल्पी, आपने भी बिल्कुल सही आंसर दिया। ओके, ये कौन सी राइफल है? अभी रिसेंटली इंडक्ट की गई है। ओके, 5.65 कैलिबर की ये गन है और इंडियन आर्मी में अभी इसे इंडक्ट किया गया है और ये लेइंग पोजीशन में शिस्त ले रखी है और फायरिंग कर रहा है। बताओ, एम फोर, अरे S I G seventy six rifle है जो यूएसए से ली है। ओके, इंडियन आर्मी से S I G seven one six, M four नहीं है ये, ठीक है, एम फोर नहीं है ये, ठीक। सो, अब इसी तरीके से अगर आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है जो आपका एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस के साथ, तो इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन करिए। 77% ऑफ मिलेगा, कैपिटल यू वन नाइन वन। मैं यहाँ कैसे पढ़ाता हूँ और पेड बैचेस में कैसे पढ़ाता हूँ आप लोगों को कमेंट सेक्शन में दिखता ही होगा, तो इस बैचेस को ज़रूर ज्वाइन करिएगा। कैपिटल यू वन नाइन वन का यूज़ करके 77% ऑफ मिलेगा। ध्यान रखिएगा, ये मंडे से बैच शुरू हो रहा है। इसमें जो मेरा पढ़ाने का जो मोडस ऑपरेंडी होगा वो P Y Q plus F Y Q और subject wise, chapter wise, topic wise, okay, S C T, okay, S C T, subject wise, chapter wise, topic wise, इस तरीके से हम क्वेश्चंस करेंगे। और इसमें जब तक आपका ये बैच, मैं इसे कोशिश करूंगा आपका नवंबर वन से पहले ही आपको ये कोर्स पूरा करा दूं और इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा, तो ज़रूर करिएगा। ओके, हम्म, तो कुणाल भारद्वाज, आपको सब्सक्रिप्शन कैसे मिलेगा? तो आप capital U one nine one discount code को यूज़ करें और आप डिफेंस महापैक ज्वाइन कर सकते हैं। सिक्स मंथ का भी है और वन ईयर का भी है। अब आपको इस कैसे परचेज करना है, इसका लिंक आपको क्या कहते हैं आ, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको मैं बता देता हूँ कि आप लोग अगर मेरा बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो सिंपली टाइप करिए अड्डा 247 ऐसे वेबसाइट खुल जाएगी, ठीक है। अड्डा 247 में आप यहाँ पर डालिएगा Defence Ka MAHA Pack, ठीक है। Defence Ka MAHA Pack आप 6 महीने का भी ले सकते हैं, और अभी तो शायद डबल Validity चल रही है, ध्यान रखिएगा। अभी तो आपकी डबल Validity यानी 6 महीने का खरीदोगे तो 6 महीने का मिलेगा। आज ही ले लेना, क्योंकि ये मेरे ख्याल से कल हो ना हो, तो अभी अगर आप लोगों को सीरियस है, ठीक है। बाकी आपको तो यूट्यूब पे मैं पढ़ाऊंगा ही, तो U191 यूज़ करके आपको ये कितने में मिल जाएगा, ओनली 2300 रुपये में मिल जाएगा। और 2300 रुपये में आपको एक साल के लिए मिलेगा। इसमें आपको AFCAT हो, CAPF का हो, ठीक है, AFCAT हो, CAPF का हो, आपको जो भी आपको चीज़ है वो आपको इसमें करने को मिलेगी, ठीक है। AFCAT हो, CAPF हो, सारा आपको इसमें कोर्स करने को मिलेगा। तो इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करें और सारे डिफेंस एग्जाम, साथ ही साथ इसमें आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी, करंट अफेयर्स मिलेगा, सारी चीज़ आपको मिलेगी। और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा। हम्म, AFCAT का बैच जल्दी ही शुरू होगा। बाकी एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, अगर आप पर्टिकुलर कोई वैसा बैच करना चाहते हैं तो फिर आप इसको भी ले सकते हैं, जैसे ये शौर्य हमारे बैचेज हैं, लेकिन आपको मैं कह रहा हूँ कि आप डिफेंस का एक ही बैच ले लीजिएगा, that is Defence Ka MAHA Pack. इसका लिंक आपको मिल जाएगा। cds के अभी हमारे जो नए बैचेज हैं, ठीक है, ये cds के हमारे नए बैचेज हैं, इनको आप देखिएगा। ये सारे बैचेज आपको महापैक में मिलेंगे। तो पर्टिकुलर एक बैच को करने के बजाय आप, आप महापैक लीजिए और सभी बैचेज को आप करिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं कल आपसे, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको सेशन कैसा लगा। Thank you very much. मेरे से कांटेक्ट कैसे करें? मेरा नाम जीवेश कुमार है, आप मेरे को फेसबुक पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Thank you very much. Jivesh, J I V E S H K U M A R, ठीक है, ओके। तो आप मेरे से उस फेसबुक पे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। Thank you very much.